हे लो दोस्तो नमस्कर तो आपसेढ़िके संतनमेक्स चैनल है जारियनोस तेल थे दोस्तो आज हम फिर proto get आ रहा है है आप से लिए के वे लिए नियू पलक दोस्तो आज का बलَّउगा है हमारा फिर देखिए यह बोरीन है जिससे की खेतमे सिचाई की जाती है मसीन या दि मोटर से हम इसी को चेक में लगाकर कस दिये और इसमें जो मोटर या पंपी सेट जो मसीन होती है उसका सेक्षन पाइप जो लगता है प्लास्टिक है उसमें अम लगा दिये ताकि एयर ना ले और इसको हम अपने यहांगी पर कल बना दिया है यह कर दोस्तों हम चला के बनाता है बिल्कुल पानी है जो वरीन है और यह हो गया चिक मेल और इसमें जो फलेंचाटी साकिट लगाया जता है और इस सिक्षन पाइप में लगा यह लगाई यह ताकि एयर ना ले और उरा हमेरा मक्का का खेत जिसमें हमें स्प्रे करेंगे और दोस्तों मेरे दावा स्प्रे करने के लिए थोड़ा बारा खेरता दो यह कर लगा ज्यादा टाइम लगता है मेहनत भी जिसके लिए हम मोटर बैटरी वाला एस प्रे मसीन लेकर आए अब देख सकते है यहां पे बटन है जिसको हम चालू करेंगे और दखिए एस्प्रे होना चालू हो गया तो चलिए अब बंद कर दिया तो चलिए हम अपना मसीन लेकर चलते हैं खेत में आप देख सकते हैं मसीन है और इसमें हम आपको बता दे कि 15 लिटर पानी इसमें 15 लिटर पानी के एरिया है इसमें 15 लिटर पानी आजाता है अराम से और इसको पीठ पे उठाना है चलिए हम उठाते हैं और लेकर चलते हैं स्प्रे करने तो बने रही हम वीडियो के साथ अंतक और चलते हैं हम अपने खेतों में वहां पर दोस्तों तो हम अपने पीठ पे मसीन ले चुके हैं आप मेरा मक्का की खेत दो एकर खेत हैं लगवग दोस्तों जिस चार भाग में बाठ चुके बाठ दिया गया है तीर बीच में मक्का है और किनारे पर सर्सों भी लगा दिया गया है सर्सों में फूल पकर लिया है और और अब मेरा यह वाला बाकी है दोस्तों हम अपने खेत में पहुच चुके है मसीन लेकर देख सकते हैं हमारे हाथ में स्प्रे का मसीन है और पीछे लटके लटका हुए है पन्दम पानी है इसमें और चलते हैं आफे पर ने हमारा खेक रहा है छार फिखेत है चार भाग बाटे गए दो एकर खेट है लोगहां तीन बावग कर दो घाज करेंगे और अधिक हम वहां से वहां से पानिले कर आए दबह जो स्थों चलते हैं में आप एस्प्रेक करने हैं है कि इसमें किरा लगा हुए जिसके करने हम एस्प्रेक करना पर रहा है किरा का दवा है दखिए तो चलिए दोस्तों कैसा रहा हमेरा आज के भलाओ का अच्छा लगा होता हमेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए फिर मिलते हैं लेफ्ट वीडियो में जय जवान जय किसाग